Hello students, welcome back to our YouTube channel R N study success point. तो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो में हम लोग बात करने वाले class 10th का मैथ का वर्कशीट नंबर 14 का। और ये जो वर्कशीट है आपका six eight two thousand twenty one का होने वाला, यानी कि छः तारीख आठवां महीना 2021 का। आज हम लोग पढ़ेंगे geometrical meaning of zeros of polynomial, यानी कि आपका बता दिया वर्कशीट अब जो है चैप्टर टू से स्टार्ट हो गया, ठीक है। चैप्टर टू का वर्कशीट है मैथ का, ठीक है। तो इसमें हम लोग ज्योमेट्रिकल मीनिंग पढ़ेंगे। तो पोलिनोमियल्स के बारे में आप लोग ऑलरेडी देखो जान रखे हैं पोलिनोमियल्स क्या होता है। तो कोई भी अलजेब्रिक एक्सप्रेशन जिसका वन एक से ज़्यादा टर्म होता है, मोर देन वन टर्म, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पोलिनोमियल्स बोलते हैं, जिसमें consisting of variable and constant दोनों होता है, ठीक है। यानी कि नॉन निगेटिव टर्म होना चाहिए, उसके लिए पावर जो है नॉन निगेटिव होना चाहिए, तो एक पोलिनोमियल्स होगा। पोलिनोमियल्स में पढ़े थे आप लोग, जो हाईएस्ट पावर होता है वेरिएबल का वही उसका डिग्री होता है पोलिनोमियल का, हाईएस्ट पावर। जैसे हम यहाँ पे लिखे two x cube minus three x plus four, तो इसका हाईएस्ट डिग्री कितना है, थ्री, तो इसका कितना होगा, जो पावर होगा पोलिनोमियल्स का वो थ्री होगा। जैसे यहाँ पे हम लिखे four x minus three x पे power four plus two x cube, तो हाईएस्ट पावर कितना है, चार, तो इसका जो पावर डिग्री होगा वो कितना होगा बच्चों, चार होगा। जीरो पोलिनोमियल्स कैसे निकालते हैं, तो जैसे क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल है मतलब दो डिग्री है तो, तो उसे फैक्टराइज करके निकालेंगे। लीनियर पोलिनोमियल है मतलब जिसका डिग्री एक है तो इसको नॉर्मली ऐसे हम हल कर देंगे, x plus two equal to zero मान के, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गया, माइनस टू। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरह से हम लोग कर लेते हैं। अब था Cartesian coordinate of x and y. X and y का कोऑर्डिनेट पे हम कैसे करते हैं तो पता है, ये आपको एक्स एक्सिस बोलते हैं, ये वाई एक्सिस होता है। जहाँ पे दोनों जीरो होगा दोनों पॉइंट मिलेगा, जीरो जीरो होगा, एक्स और वाई की वैल्यू से ओरिजिन बोलते हैं। उसके बाद जो ये दोनों लाइन इसे चार एरिया में डिवाइड कर देता है, सो क्वाड्रेंट बोलते हैं। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होता है, प्लस प्लस। सेकेंड क्वाड्रेंट में एक्स माइनस होता है और वाई प्लस में होता है। थर्ड क्वाड्रेंट में एक्स और वाई दोनों माइनस में होता है और फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स प्लस में और वाई माइनस में होता है। ये सब आप लोग ऑलरेडी पढ़ रखे हैं, तो इतना आपको रिवीजन करने के लिए दिया हुआ था। फिर यहाँ से आपका दो क्वेश्चन दे रखा है प्रैक्टिस करने के लिए, दो क्वेश्चन, एक तो ये और ये। यहाँ पे हमें डिग्री बताना था, तो बताओ हाईएस्ट पावर कितना है बच्चों, फोर। हाईएस्ट पावर कितना है बच्चों, फोर। तो हम लिख सकते हैं कि इसका डिग्री कितना होगा, फोर होगा। इसका डिग्री कितना होगा, फोर होगा। बस यहाँ पे एक्स प्लस फाइव है, जीरोज ऑफ पोलिनोमियल क्या होगा, तो x plus five equal to zero, तो एक्स की वैल्यू कितना होगा, माइनस फाइव। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, माइनस फाइव आ जाएगा। तो ये दो क्वेश्चन हो गया, बेहद ही आसान सा था, आप लोग कर लेना पहले ये दो क्वेश्चन करोगे वर्कशीट में, कॉपी में, उसके बाद नीचे का करना है। फिर हमें ग्राफ से बताना है कि जीरोज ऑफ पोलिनोमियल्स कितना होगा। तो देखो ग्राफ में एक ही चीज़ ध्यान देना कि जो भी एक्सिस, जो भी ग्राफ एक्स को जितने बार कट करेगा उसके उतने नंबर ऑफ जीरोज होंगे, मतलब उसके हाईएस्ट पावर उतना ही होगा। इस ग्राफ में आप लोग देख पा रहे होंगे बच्चों, ये ग्राफ जो है एक्स को तीन बार कट कर रहा था। कितने बार कट कर रहा है बच्चों, थ्री टाइम्स। तो हम बोल सकते हैं कि इसका जीरोज कितना होगा, थ्री जीरो होगा, थ्री जीरो होगा, ठीक है, क्योंकि ग्राफ का वही होता है नंबर ऑफ जीरो, जितने बार एक्स की वैल्यू आएगी वो हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इसी से लेकर के बहुत ही ईजी से चार क्वेश्चन दे रखे हैं आपको।
कि इसमें से हमें बताना था encircle the zeros y equal to p x the graph, write the number of zeros, number of zero. देखो ये ग्राफ एक्स को कितने बार कट कर रहा है, एक बार, तो यहाँ पे इसके नंबर ऑफ जीरोस कितना हो जाएंगे, वन। यहाँ लिख देना नंबर ऑफ जीरो, इस तरह से लिखना, ठीक है, number of zeros equal to one. यहाँ देखो एक बार कट कर रहा है, दो बार कट कर रहा है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोस कितना हो जाएगा, टू। यहाँ पे देखो एक ही बार कट कर रहा है तो नंबर ऑफ जीरो कितना होगा, वन। यहाँ पे देखो एक बार, एक बार और दो बार कट कर रहा है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ जीरोस कितना हो गया, टू। बस ये डायग्राम बना के number of zeros one, number of zero two, number of zero one, number of zero two कर देना, ठीक है। तो ये बहुत ही ईजी वर्कशीट था आपका जो आज का वर्क आया था, और उम्मीद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो आज का सेशन कैसा था प्लीज़ कमेंट करके रिप्लाई जरूर करना। फिर मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्लास में, जब तक आप लोग घर पे सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।